Hello and welcome to Hope Tushanty Adho, I hope you are in the best of your health and spirit. In this video, I am going to comprehensively cover all the Tiger Reserves of India and also all the topics that are related to Tigers and are very much important from the exam perspective. तो एक इस वीडियो में हम Tiger Reserves के साथ-साथ Tigers related जित्ती भी information है, जो कि हमारे exam perspective से important है, उन सब को हम कवर कर लेंगे सिर्फ एक वीडियो में. तो एक वीडियो ऐसी भी. क्या करेंगे इस वीडियो में हम? हम protected areas में समझेंगे कि Tiger Reserves होते क्या हैं. Tiger Reserves होते क्या हैं, इसको समझने के बाद हम इनको locate करेंगे. कि इंडिया में कहां कहां पर Tiger Reserves हैं, तो मेरे साथ आप भी locate करेंगे, map के साथ ready रहेगा, pause कीजे, जाकर map लेकर आइए, साथ में हम क्या करेंगे, mapping करेंगे. हम एक-एक state में जाकर, हम Tiger Reserves को locate करेंगे, north, south, east, west, sub-alignation आपको देखना पड़ेगा, ताकि exam में आपसे कैसे भी पूछ ले, आपका ये map त्यार होना चाहिए, तो Jim Corbett के उपर है राजा जी, या नीचे है राजा जी Tiger Reserves, ये आपको वहाँ पर समझना पड़ेगा. तो जैसा मैंने mapping की है, आपको मैं वैसी mapping करवाँगा, और एक-एक Tiger Reserves को जाकर हम locate करेंगे, ताकि 52 Tiger Reserves आपके सारे locate हो जाए map पर. उसके बाद हम क्या करेंगे, Tiger Census Report 2018 का data देखेंगे, simply data देखेंगे, statement wise सवाल आपसे पूछ सकता है, तो यहाँ पर ये data देखना बहुत जर करेंगे, और Indian Tiger, Royal Bengal Tiger के बात करेंगे, IUCN status भी देखेंगे, Wildlife Protection Act में का status है, उनका सब का status देखेंगे, Kazi 10F की बारे में बात करेंगे, और उसके बाद हम India का सबसे पहला Interstate Tiger Translocation Project के बारे में बात करेंगे, जो की fail हो गया, पर यह project क्या था, exam से related है, Tiger से related है, तो इसके बारे मन कीडियर ट्राइब के पास चलेंगे, Simlipal Tiger Reserve में, यह मन कीडियर ट्राइब है, जो की particularly vulnerable tribal group में भी आती है, जिसे हम PVTG group पे कहते हैं, और UPSC ने 2019 में इसके उपर सवाल भी पूचा था, PVTG group के उपर सवाल पूचा था, तो इसका backward linkage भी आपको पढ़ना पड़ेगा, और तो protected areas कई type के हो सकते, protected areas में wildlife century हो सकती है, national park हो सकते है, community reserves या conservation reserve हो सकते है, tiger reserves हो सकते है, marine protected areas हो सकते है, biosphere reserves हो सकते है, तो Biosphere Reserves की भी हम एक बार एक वीडियो में इसकी भी बारे बात पूरी बात कर लेंगे Biosphere Reserves देख लेंगे, वहाँ पर हम MAP LIST देख लेंगे UNESCO की तो वो टॉपिक भी हमारा पूरा comprehensively cover हो जाएगा Bird Century होता प्रोटेक्टेड डियाईज में और Natural Conservation Jones हो सकते हैं तो यह होते हैं इसमें आज हम बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ Tiger Reserves की तो एनी नेशनल पार्क और वाइल लाइफ संचरी यानि कोई भी नेशनल पार्क के वाइल लाइफ संचरी ताइगर रिजर्स भी हो सकती है और यह क्या होते हैं ओर इसको एंडिया में जो Tiger Reserves होते है जहीं धिद्क होते हैं जिसको उहाँ अगिज़ में वह ग्री सकता है यह क्या है peripheral area ठीक है इसे हम buffer zone भी बोलते हैं तो यहाँ पर टाइगर रिजर्स में हमेशा दो चीज होगी core area and buffer zone core area में बहुत immense protection होगा बहुत ज्यादा protection होगा tigers के लिए यानि कोई भी activity यहाँ पर permitted basically नहीं होगी बाकी जगा देखिए activity permitted है यानि buffer area में वह activity आप कर सकते हो लेकिन core area में कोई भी activity नहीं कर सकते हो वहाँ पर tiger को protect करना है तो इसलिए तो हमने tiger reserves बना है जहाँ पर सिर्फ टाइगर का ही राज होगा अच्छा तो यहाँ पर हमने देखा कि नेशनल पार्क के wildlife century that is considered significant for protecting tigers can also be designated as tiger reserves और यहाँ पर इसको project tiger के अंदर गवर्ण किया जाता है जिसको administered करता है नेशनल टाइगर conservation authority एक core zone होता है जिसे हम critical habitat जो critical tiger habitat भी बोलते हैं साथ में buffer zone भी होता है इंडिया में 52 टाइगर reserves हैं आईए उनकी location को हम locate करते हैं आईए भाई साथ में आप भी आईए तो अगर आप देखें मेरा location का तरीका थोड़ा सा अलग है मैं locate करता हूं इस तरह से जमुएन कश्मीर हो गया यह हिमाचल हो गया उत्राखंड हो गया तो मैं ऐसे belt वाइस जाता हूं ऐसा पूरा belt ऐसे उठाता हूं यानि अगली belt मैं ऐसे उठाऊंगा ऐसे पूरा कावर करूंगा उसके बाद फिर मैं चार देखूंगा राजिस्थान हो गया मदब्रदेश हो गया यह 36 गर्ड उडिसा एक belt में आएगा फिर मेरे गुजरात महराष्ट जो है तिलंगाना और यह आंद्र प्रदेश में उत्राखंड में दो हैं उत्राखंड में जो दो हैं वह हैं सबसे पहले राजा जी टाइगर रिजर्व और जिम कॉर्बट टाइगर रिजर्व तो आप लोकेट कीजिए राजा जी टाइगर रिजर्व एंड जिम कॉर्बट टाइगर रिजर्व में सबसे आदाौ से हम देखेंगे पूरा डेटा देखेंगे पहले अप लोकेट करिए और लोकेशन देखेए रेगल करिए जहाँ पर मैंने लोकेट किए वहीं पर लोकेट किजागा precise location कीजेगा ठीक है उसके बाद अगर आप आएंगे तो उसके बाद आप आईए सीधे अरुनाचल प्रदेश में यहां पर देखिए यह है पक्के tiger reserve या इसी को हम पाक्वी tiger reserve भी बोलते हैं तो पक्के बोलिए या पाक्वी tiger reserve बोलिए आगे बढ़िए कामलांग tiger reserve और नामदफा tiger reserve तो यहां मतलब अरुनाचल प्रदेश में यहां पर तीन tiger reserves हैं और उत्तरा खंड में दो हैं अब नेक्स बेल्ट पर आते हैं पंजाब में कोई भी नहीं है हर्याना में कोई भी नहीं है यूपी में आते हैं यूपी में दो हैं पिली भी एन दुद्वा tiger reserve तो यहां पर देखिए पिली भी एन दुद्वा tiger reserve देखिए यह है यूपी की location पूरी देख लीजे थोड़ा सा MP में ऐसे घुसा है और उसके बाद यहां पर हैं पिली भी पूरी की tiger reserve वालमी की टाइगर reserve यहां पर लिखिए वालमी की tiger reserve यहां पर एक दम कोने में locate कीजिए उस चीज को वालमी की tiger reserve और नीचे है पलामव टाइगर रिजव यह है जारकन में एसा दिखिए जूम आउट कुछ क्छे आपको दिखा रहा हूं यहां पर है वालमी की यहां पर है पलामाउ, पलामाउ टाइगर रिजव, इसको देखिए, पलामाउ टाइगर रिजव, ठीक है, उसके बाद आईए, वेस्ट बेंगॉल में, वेस्ट बेंगॉल में दो हैं, एक सुन्दरबन है, सुन्दरबन्स टाइगर रिजव, सुन्दरबन्स के बारे में दे as well as रामसर साइट, जैसे रामसर साइट की मैंने पूरी वीडियो में उसको आपको बताया भी था, and recent tiger estimation seen as rise in the number of tigers in the सुन्दर बन, ठीक है, तो सुन्दर बन हो गया वेस्ट बंगॉल में, और वेस्ट बंगॉल में एक और है, बकसा tiger reserve, यहाँ पर zero tiger की count है, zero tiger count है, ठीक है, यह हम data देखेंगे, बस मैं आपको ऐसा information दे रहा हूँ, आप locate करो पहले, तो यहाँ पर कहाँ पर, यह है chicken next, ठीक है, हमारा, और यह है बकसा tiger reserve, बकसा, बकसा, जो भी आपको बोलना है, बकसा tiger reserve, और यह होगे सुन्दर बन, य यह मानस tiger reserve से, मानस, यहाँ पर है मानस, उसके बाद है ओरंग, उसके बाद है नीचे काजी रंगा, काजी रंगा, tiger reserve, और उसके बाद है न मेरी, न मेरी न तेरी, यह है न मेरी tiger reserve, तो मानस, ओरंग, काजी रंगा, न मेरी, यह चार हो गए tiger reserve, असम में, ठीक है, और एक है, यहाँ पर मिजोरम में, डंपा डंपा टाइगर रिजव है मिजोरम में, तो यह हो गया नागलेंड, यह हो गया मनिपूर, यह हो गया मिजोरम, तरिपूरा, एंड मिखाले और यह हो गया सम, यह हो गया अग्दम नहीं है एकदम भी Tiger Reserve नहीं है यहाँ पर और सिर्फ मिजोरम में Tiger Reserve है एक जिसका नाम है Dumpa Tiger Reserve तो अभी तक आपने किते देख लिए तो अभी तक आपने देखो यहाँ पर मैं आपको एक देखा Dumpa Tiger Reserve लोगेट के अतना कोई दिक्कत यहाँ था ठीक है आगे बढ़ें आगे वाली बेल्ट मतलब या ली बेल्ट इस वाली बेल्ट में आईए राजिस्थान मद्वर्देश शत्तिजगर उड़ीसा राजिस्थान से शुरुआत करते हैं राजिस्थान में यह र सडी का टाइगर मठंवेरा करते उसके बाद सर्यिस्था की नीचे यहां पर आइये जस्ट नीचे यहां पर अपर आतको मिलेगा रंथमपोर इसलिए मैंने इसको अलग को दिखाया है आदर्वाइस आप क्लर कोडिंग यहाँ पर देहे हैं देखिए UP में कलर कोडिंग अलग है यहां पर कर रखेंग तो कडर क्लर कोडिंग अलग इसलिए कर रखिये ताकि आपको आपको आपके दिमाग में चीज बैट जाए तो यह कौन सा नंबर का है यह 50 सेकंड नंबर का है टाइगर रिजव तो सरिस्का रंथम बोर रामगर्ड विजधारी और उसके जस्ट नीचे है मुकुंद्रा टाइगर रिजव मुकुंद्रा टाइगर रिजव तो यह चार लेंगे एक उपर मिलेगा सरिस्का रंथम बोर रामगर्ड विजधारी और मुकुंद्रा टाइगर रिजव आपको यह वीडियो लंबी बिलकुल नहीं लगीगी क्योंकि आप साथ में लोकेट कर रहे हैं अगर आप बैट के सर्फ देख रहे हैं तो आपको यह वीडियो बहुत भारी भी लग सकती है ठीक है आईए MP में आईए मद्द प्रदेश में अगर देखें यह यहाँ पर घुसा है इसके जस्ट ऐसे 90 डिगरी पर डाल दीजे आपको मिलेगा सत्पूरा टाइगर रिजव लिखिए वहाँ पर लोकेट कीजिए लिखिए वहाँ पर यहाँ पर जैसी अंदर घुसा है थोड़ा सा इधर जाईए इस्ट में यहाँ आपको मिलेगा पन्ना टाइगर रिजव जिसको हमने अभी बाइस्फेर रिजव का भी दर्जा दे दिया है तो जब हम बाइस्फेर रिजव पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम पन्ना टाइगर पढ़ेंगे तो यहाँ पर भी नोट कीजेगा जब मैं आपको बाइस्फेर रिजव बताऊं तो वहाँ पर भी नोट कीजेगा पन्ना टाइगर रिजव को हमने पहले से ही बारवा नंबर का मैब लिस्ट में इंक्लूट किया गया इसको ठीक है तो बाइस्फेर रिजव पढ़ेंगे तो वहाँ पर मैबलिस्ट में देखेंगे पहले 11 यह थे अब 12 हो गया है क्योंकि बारवा जो है वो पन्ना टाइगर रिजव को मैबलिस्ट में इंक्लूट कर लिया गया ठीक है तो यह मंद्ध विदेश में पन्ना टाइगर रिजव हो गया पन्ना के बाद गोड़ टाइगर रिजवर बांधवगड टाइगर रिजुजव 12 всё एक मेल और एक को किसी और रोट जो प्रविश्बट से इंटे स्टेट ड्रसलोकेशन प्रविश्ब फिल हो biliyor है ुसके बानधवगड Tiger reserve काणा Tiger reserve और यहां पर चैर कर रिजेव पेंच जो doit ठोड़ेस में भी आता है और यहां पर थोड़ासा महराष्ट में भी पाइंच Tiger reserve और एमपी में भी टाइगर रहए तो फेज़ तो पेंच दोनों में तो अगर आप यहांपर देखें MP को MP में कितने होगे 123456 सत्पुरा पन्ना संजे डूबरी बांधवगड काना एंड पेंच टाइगर ठीक है अब आते हैं इसी लाइन में आगे चलते हैं कहां पर पहुंचते हैं 36 गड़ पहुंचते हैं 36 गड़ में तीन हैं सबसे ऊपर शुरुवात करेंगे अचना कुमार अचना कुमार अमरकंटक अचना कुमार टाइगर रिजव अचना कुमार भी बोलते हैं इसको मैं कुमार बोल देता हूं याद होने के लिए एकदम फ्लो में निकलता है अचना कुमार टाइगर रिजव उसके बाद यहां पर है यह थोड़ा से देखिए आप 36 गड़ टाइगर रिजव उदंती सीता नदी टाइगर रिजव और यहां पर है यहां पर है उदंती सीता नदी और इसके जस्ट पोजिल डेधर साइड है इंद्रावती टाइगर रिजव इंद्रावती तो इधर की साइड है इंद्रावती टाइगर रिजव तो इस्ट वेस्ट अलाई नेशन अगर आपसे पूछे इतना क्लोज नहीं पूछेगा लेकिन वह पूछ लेता है कैंसर से होते हुए और या तो वह आपको लॉंगिट्यूड के हिसाब से पूछ लेता है तो उस हिसाब से आप देख लिजेगा ठीक है तो अचनक कमार हो गया उदंती सीतनदी हो गया इंद्रावती टाइगर रिजब और उसके बाद आ गया ओडिसा में दो हैं सिर्फ एक सिमलीपाल हो गया और एक सतकोषिया हो गया रजिस्थान में चार हो गया तो राजिस्थान में 4 हो गया जारी एंड मकुंद्रा टाइगर रिजब एंपी में 6 हो गए पन्ना सत्पुरा संजे डूबरी बांदवगुड काना एंड पेंच और यहां 36 गड में तीन हो गए अचना कमार उधनती सीता नदी एंड इंद्रावती और यहां पर उडिसा में हो गए सत्कोषिया एंड सिंबली पाल टाइगर रिजब ठीक है इतना कोई दिक्कत यहां तक आगे चलते हैं हम महरास्ट में गुषते हैं गुजरात में तो कुछ है नहीं यहां पर सीधे आते हैं महरास्ट में महरास्ट में आपको मिलेगा सबसे पहले यहां पर आईए वेस्टन इस पर आईए तो आपको मिलेगा वेस्टन गात्स की तरफ पर शह्यारी टाइगर रिजब इसको हम बोलते हैं तो यहां पर वेस्टन घाट होंगे आगे जाकर नील गिदी पे मिलें आई चैंग भी तो यहां पर है सयाद्री टाइगर है सयाद्री के बाद अन्यों महाराष्टा यहां पर कई मिलेगे सब को पेंच के नीचे आप से मिला ही लीज़े पेंच अब उसके नीचे है पेंच समारी नीचे बोर टाइगर रिजब और उसके पास है इदर थोड़ा सा वेस्ट में मेलगाट टाइगर रिजब महें मेलं का व गयाbe पेचिक आप मिलेगा नवे गाउन नागजिरा टाइगर रिजव के नीचे है यहाँ पर तक ते बादरी टाइगर जूम आउट कувати लिए सायादरी यहां पर है सायादरी मेल घाट पेंच बोर नवे गाउं नाग जिरा एंड टडोबा अंधरी टाइगर रिसा लोकेट करते चलना मेरे साथ बहुत मज़ा आएगा बहुत कॉंप्रेंसिव कपरेज है एक बार इस वीडियो को देखेंगे कभी जरूरत नहीं प उसके बाद आईए आप तिलंगाना में तिलंगाना में दो हैं एक है कवाल टाइगर रिसव और एक है अमराबाद टाइगर रिसव तो यहां पर देखेंगे सबसे उपर है कवाल कवाल टाइगर रिसव और दूसरा है अमराबाद टाइगर रिसव तिलंगाना में दो हो ग टाइगर रिजप यह ऐंध प्रदेश में तो आम्राबाद के जस्ट नीचे है और यह सबसे बड़ा है यह सबसे बड़ा है टाइगर रिजप ठीक है थो यहाँ पर हमने आपने देख़ heaven को यहां पर आपने तेलंगाना को देख लिए और यहाँ पर आपने आंध प्रदेश को देख लिया, गुजरात में 0 है नन है, लेकिन गुजरात में 3 रामसर साइट जरूर है, जो कि मैंने आपको रामसर साइट वाली क्लास में बताया है, ठीक है, उसके बाद आते हैं, गोवा में तो बिल्कुल भी नहीं है, टाइगर र तो काली कहीं पर लिखा होगा, कहीं पर दांदली अंसी लिखा होगा, बहुत confusion create करता है, यहाँ पर यहाँ पर दो आपको लिखके दिया है, तो यहाँ पर क्या है, यह गोवा के पास में है यह दांदली अंसी टाइगर रिजव, और उसके जस्ट नीचे है भद्रा तो यहां पर Eastern Ghahats और Western Ghahats मिलते हैं निलकी पर कई हैं यहां पर देखिए आप यह Tamil Nadu हो गया करनाट का उपरकर्ला यह कर्ला यह टीनों को बॉर्डर से अपर यहाँ लॉइब कर नागिर हो यहां पर तयागर होल के बाद यह बहुत औरaneति ऴहिंग के बाद ऑन् तो यहाँ पर 3 हो गए, नागर होल, यहाँ पर बांदीपुर, एंड बिली गिरी रंगनाथ टेंपल, टाइगर रिजब, तो 3 यह हो गए, 2 उपर हो गए, दांदली अंसी, एंड भध्रा टाइगर रिजब, तो करनाटेका में कितने हो गए भाई, 5 हो गए, उसके बाद आई ठीके, अब आते हैं तमिल नाडू में, तमिल नाडू में कहीं हैं, यहाँ पर सबसे उपर देखेंगे, बिली गिरी रंगनाथ टेंपल के जस्ट नीचे अगर आप देखेंगे, यहाँ पर मिलेगा आपको सत्य मंगलम टाइगर रिजब, सत्य मंगलम टाइगर रिजब, स मिलेगा आपको अन्ना मलाई Tiger Reserve और अन्ना मलाई और देखे प्रामी कुलम जो है वह आपस में देख सकते आप लोकेशन तो अन्ना मलाई कि नीचे आप आएंगे तो इसको हम बोलेंगे Mega मलाई या इसी को हम पूरा बोलते हैं श्रीवीलि पुथ्थूर Mexico और उसके बाद सबसे नीचे आप देखेंगे तो आपको मिलेगा कलकड मुंडधुराई टाइगर रिजव नाम पढ़ने में बहुत मज़ा आता है अगर आप प्रनेशेशन का पकड़ ले तभी मज़ा आता है वैसे नहीं तो बढ़ नहीं पाते हैं हम भी नहीं पढ़ पात सबसे बैठ जाता हूँ नीन बहुत आती सुपस बसे सुपसबस मैं इक ही काम करता हूं ऐसे मैप लेकर उसको मैं पढ़ता हूं जोड़-जोड से चिल आता हूं तक कि पड़ोसी भी उड़ जाय उसको भी मुठाने की पूरी कोशिश करता हूं ताकि वह भी यूपीश्यक पर अबिगुलम परियार बोलता रहता हूं दो-चार मिनट यह अपने आप याद हो जाते हैं इनकी खास बात यह है कि यह ट्रेक से यह चीज़ आपको अपने आप याद हो जाएगी मैं आपको कोई ट्रिक नहीं बताऊंगा यहां पर यह अपने आप में एक ट्रिक है इसको आपको याद नहीं करना जबड़्यास्ती एक दिन इंकरना इसको वह रोजवर्ड कर एक जैसे रवायर की लोग इतरा आपको बोलना है मैं भी पागल हूँ आप भी पागल बन जाओ कवाल एन आमराबाद ठीक है यहां पर आप देखेंगे रंथंबोर सरिष्का रामगड मुकुंद्रा सरिष्का रंथंबोर रामगड मुकुंद्रा सत्पुरा पन्ना संजी दूपरी कि बाक्सा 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 संदर्बन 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 मानस ओरंग काजी रंगा न मेरी न तेरी मानस ओरंग काजी रंगा न मेरी पाखोई पक्के पक्के कामलांग नाम दफा नाम दफा नाम दफा डंफा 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 ऐसे ही पागलों तरह बोलना है मैं आपको ब मेरे साथ पागल बन सकते हैं, most welcome, इस तरह से आपको यह याद करने हैं, trust me, यह आपको याद हो जाएंगे, that's my promise to you, मैं यह promise कर रहा हूँ, अगर आपने चार दिन यह काम किया, जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ, एक दिन में रटना नहीं है, हर एक नाम को पांच बर बोलना ह चावते दिन आप में को टेलिग्राम में मैसेज कर सकते हो, अगर आपको याद नहीं हुआ, तो मैं जो भी आप कहेंगे, मैं वो करूँगा, ठीक है, चली भाई, लिकें यह एकदम proven technology है, यह जो proven trick है, आप ऐसा समझो, ठीक है, तो यहाँ पर हमने सारे locate कर दिए, यह पू जिसमें मद्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा है, 526 Tiger Reserve, तो मद्य प्रदेश में आपने 6 Tiger Reserve देखे थे, यहाँ पर 526 Tiger का count है, यानि स्टेट वाइस अगर देखें, तो MP में सबसे ज़्यादा Tigers है, 526 Tiger है, पूरे इंडिया में 2967 है, तो यहाँ पर सिर्फ है 526, और यहाँ आपर हमने 6 Tiger Reserve देखे थे, याद करना चारा, सत्पूरा बीच में था, उसके बाद पन्ना था, संजे डूबरी था, उसके बाद क्या था, बांधवगर था, काना था, और पेच था, ऐसे दोखें मैंने लोकेट भी कलिया, अब मैंने कोई याद नहीं किया, मैंने सच बता कर रहा हूं, मैं आपके साथ ऐसा ही कर रहा हूं, जैसे मैं अपने साथ किया हूं, मैं आपको कोई ऐसा amazing सा trick नहीं बताऊंगा, out of the box, जो मैंने कभी apply ना किया हो अपने आप, मैंने यी चीज़ apply किये, trust me on that, तो यहाँ पर 2967 Tiger Reserve का count है, यहाँ पर MP में 526 Tigers हैं, और आप दे देखा था कि यहाँ पर बीच में बांदीपूर था, यहाँ पर कोई नाम था, इसके इधर था, बिलिगिरी रंगनाथ टेमबल था, और यहाँ पर नागर होल था, तो यहाँ पर 5 हो गए, इन पांचों को में कितने Tiger Reserve थे, तो Tiger Reserve थे, और Tiger का count कितना था, 524 था, यहाँ दो ताइगर के अंतर से, MP जो है, वो जीद गया, करनाथ का जो है, वो second number पर आ गया, ठीक है, तो यह दोन information जो important थी, वो हमने देखा, यानि इंडिया में अगर टूटर टाइगर का population count देखें, 2967 है, statewide MP, करनाथ का and UK, उत्तरा खंड, UK मतलब उत्तरा खंड यहाँ पर, दो थे राजजी और Jim Corbett, Jim Corbett में टाइगर की संख्या जधा है, इसलिए third number पर आ रहा हमारा state wise, अगर आप देखें, यहाँ पर कितना है, 442 है, उत्तरा खंड में टाइगर का count, ठीक है, और अगर information देखें, largest continuous tiger population of, tiger population in the world, of about 724 tigers was found in the western guards, यानि पूरे world में, अगर continuous tigers की population देखें continuous area का मतलब यह होता है, continuous area का मतलब यह होता है, कि राजिस्थान के बगल में मर्द प्र देशे, तो continuous area है, ऐसा नहीं कि यहाँ पर कोई चीज़े फिर कोई छोड़ दिया, फिर वहाँ पर कहीं tiger is होगए, ठीक है, तो ऐसा नहीं, continuous area में अगर देखें, continuous largest tiger population in the world, जिसको 724 tigers जहाँ पर वो बेल्ट कौन सी है, वो western घाट की बेल्ट है, जहाँ पर आएगा नागर होल, बांदीपूर, वयनाड, मुदुमलाई, सत्यमंगलम, BRT ब्लॉक, अगर आप देखें, मैप में देखें, यह है, नागर होल, बिलिगिरी, रंगनाथ, सत्यमलाई, मुदुमलाई यह जो बेल्ट है, यहाँ पर आपको मिलेगा, सबसे ज़्यादा पूरे वर्ल्ड में, कंटीगोस टाइगर पॉपलेशन का जून, 724 है, यहाँ पर काउंट, अगर सेकेंड आप देखेंगे, सेकेंड लार्जेस्ट पॉपलेशन अफ अबाउट 604 टाइगर वस फांड अ याद करने का मतलब यह था, कि आपको जब डेटा दिया जाए, तो आप जनरली वहाँ पर पहुंच सको, आप वाकई में वहाँ पर पहुंच सको, आप ब्रेन से वहाँ पर पहुंच कर सको, उस चीज को फील कर सको कि हाँ यार इस बेल्ट में है 604 और नीचे था वो 7 पूरे विश्व का सबसे ज़्यादा टाइगर डेंसिटी, तो टाइगर की देंसिटी पूरे वर्ड में सबसे ज़्यादा कहां पर है, हमारे यहाँ जिम कारोबेट टाइगर रेजर्फ और देखें हम, और कुछ इनफॉरमेशन भाई, जो आप बता सकते हैं तो बिलकुल जो मदब्रदेश का pinch century है और जो किरला का periard century है they are emerged as best managed tiger reserves तो ये सबसे अच्छे tiger reserves है, best managed tiger reserves है तो periard अपने location देखी थी, periard कहाँ पर है, ये देखे, periard है ठीक है दिखे आपको periard, और zoom करके दिखाऊं, ये periard ठीक है और दूसरा कौन था सत्य मंगलम टाइगर रिजर्फ इं तमिल लाडू रजिस्टर्ड मैक्सिमम इंप्रूब्मेंट सिंस 2014 2014 से देखे हमेशा 4 साल में टाइगर रिजर्फ कौन सा है तो वह सत्यमंगलम टाइगर रिजर्फ तमिल नाडू ठीक है तो यह बताने का मतलब यह कि ऐसे स्टेट्मेंट पढ़ कर आप वहां पर पहुंच सको तो आप मेंटली वहां पर प्रिजेंट हो सको ठीक है तो यह हो गया सत्तमंगलम, आगे क्या है, डंपा and राजजी reserves in मिजोरम and उत्राखंड respectively are at the bottom of the list in the Tiger Count, तो Tiger Count की list में बक्सा याद कीजे, डंपा याद कीजे, मिजोरम में, तो बक्सा तो वेस्ट बेंगल में डंपा को याद कीजे, डंपा कहाँ पर था, यह मिजोरम में, यहाँ पर डंपा है, यह मिजोरम में, तो डंपा हो गया, और second है, राजजजी, यानि जिम कॉर्बेट के बगल में जो राजजजी था, वो राजा जी यानि उत्राखंड में जो राजा जी था और जो मिजोरम में डंपा है इन दोनों में ही क्या है यह दे आर अड़ बॉटम इन दे लिस्ट अफ टाइगर काउंट तो टाइगर काउंट की लिस्ट में यह दोनों ही एकदम नीचे पर हैं और अगर आपको मैं बा त्रिस फिर देखोएम यहां यहां पर यहतीनों में कोई भी टाइगर नहीं यहां इन तीन टैकर रेजम में कोई भी टाइगर ही नहीं थीerk clair इसनी बात ठीक है तो यह आपको सब्सक्राइड यहीं कुछ और अब्चभ किया गया फ्लेख TOP Sand Petersburg Tiger Summit in Russia when all 13 Tiger Range countries came together for the first time with the commitment of doubling the number of wild tigers by 2022 wild tigers की गिंती को double करना है by 2022 इसी initiative को हम बोलते हैं TX2 यानि T into 2, Tigers into 2 doubling the tiger count by 2022 तो यह कब हुआ था, यह कब हमने लिया था यह plant हमने 2010 में लिया था कहां पर हमने Sand Piggers Tiger Summit हुई थी रशिया में जहां पर 13 Tiger Range Countries आकर आपस में बैठी थी और उसने यह कसम खाई थी कि हम 2022 तक Tigers के count को हम double कर देंगे इस initiative को उनने बोला था T into 2 या TX2 आप बोल लिजे ठीक है और वहीं से annually हर साल 29 July को हम Tiger Day भी मनाते हैं ठीक है तो annually हम Tiger Day मनाते है Global Tiger Day अब होता है 29th जुलाई को ठीक है और Global Tiger Recovery Plan which outline how each country can contribute to the ambitious goal of ambitious goal known as TX2 डब्लिंग the Tiger Count by 2022 तो Global Tiger Recovery Plan है जो की बताता है कि कैसे country contribute करेगा किस तरह से वो डबल करेगा Tiger के count को यह 13 range countries कौन सी है यह देखना बहुत ज़रूरी है 13 range countries में सबसे पहले हैं इंडिया उपर होगे है नेपाल भूतान यहाँ पर है हमारा बागना देश उसके उपर चाइना मैनमार, लाउज, कमबोडिया वैतनाम, थाइलेंड, मलेशिया इंडोनेशिया and चाइना के उपर रश्या, चाइना के उपर रश्या यह है 13 Tiger range countries ठीक है अब यहाँ पर हम बात करते हैं Indian Tiger, अब आउट Indian Tiger यह Indian Tiger है, इसको हम Royal Bengoy Tiger भी बोलते हैं और साथ में हम इसको बोलते हैं Panthera Tigress, Panthera Tigress इसको भी बोलते हैं यह क्या भाई This Tiger is native to India This Tiger species is native to India तो यह Indian Tiger जो है वो बोल रहा है कि देखो मैं इंडिया का native आदमी हूँ लेकिन मैं IUCN की list में endangered में आता हूँ तो IUCN की list होती है उसमें मैं endangered categories में आता हूँ Largest population of Bengal Tiger आ रहे हैं इंडिया But there are some smaller group in Bangladesh, Nepal, Bhutan तो सब ज़्यादा population कहां पर है Royal Bengal Tiger की इंडिया में पर थोड़ा थोड़ा बॉंगलादेश, नेपाल और भुटान में भी प्रिजेंट है और थोड़े थोड़े यह चाइना और बर्मा में भी प्रिजेंट है Tigers are both flagship and umbrella species यह flagship species भी हो और umbrella species भी है As a flagship species they are important for conservation and as a umbrella species Tiger conservation lead to conservation of other species तो जब यह flagship scheme में आते हैं तो इसका मतलब है कि इनका conservation करना बहुत जरूरी है They are very much important for conservation अब जब इनको umbrella species भूलते हैं इसका मतलब यह है कि इनके conservation की वज़़े से और species का भी conservation होगा Tiger conservation lead to conservation of other species यह रहा All about Indian Tiger यह Royal Bengal Tiger अगर इसको हम देखें तो IUCN का status क्या था इंडेंजर्ड है था Wildlife Protection Act 1972 में देखें तो हमारा यह schedule 1 में आता है और sites को हम देखें तो यह appendix 1 में आता है sites की list में ठीक है अब बात करते हैं काजी 10F अगर आप से पूछ ले कि what is the term you have seen the related term in the news इसे पूछ लेता है कि आपने काजी 10F क्या होता है that is seen in the news recently तो इसे सवाल अगर पूछे तो यह काजी 10F है क्या It is the India's only golden tiger found in काजी रंगा नेशनल पार्क of Assam तो आज समय मैंने आपको काजी रंगा नेशनल पार्क बताया था ठीक है काजी रंगा में यह पाया जाता है जिसका नाम है काजी 10F यह क्या है only golden tiger found in काजी रंगा नेशनल पार्क of Assam तो इंडिया का एक मात्र golden tiger जो की काजी रंगा नेशनल पार्क में पाया जाता है जिसका नाम है काजी 10F कुछ इस तरह से दिखता है golden color का होता ठीक है आई हम बात करते हैं ट्रांस लोकेशन की इंडिया फर्स्ट इंटर स्टेट ट्रांस लोकेशन प्रोजेक्ट ट्रांस लोकेशन का मतलग तो समझ गया होंगे आपको की एक जगह से tigers को उठाना है और दूसरी जगह पर जाकर उनको लोकेट करना है तो इसका परपस क्या है ऐसा हम करना क्यों चाहते हैं हम यह करना चाहते हैं कि reducing the tiger population in areas where access tigers to majorly reduce territorial disputes ऐसा हम क्यों करना चाहते हैं ताकि जिस एडिया में बहुत डेट सारे tigers हैं वहाँ पर हम tiger की population को reduce करते हैं नहीं तो वो क्या करते हैं अपनी territory के लिए dispute करते हैं आपस में लड़ाई करते हैं वो tigers और to reduce tigers in areas where the population has considerably reduced due to various regions और उनको वहाँ पर जाकर छोड़ दे जहां पर कम tigers हैं तो हम क्या करना चाहरे हैं उनकी एक position उनको उठाकर दूसरी location में हम डालना चाहरे हैं उसके कारण दो हैं कि जहां पर ज्यादा हैं वहाँ पर territorial dispute बहुत ज्यादा होगा उस territorial dispute को हम अटाना चाहते हैं दूसरी बात वहाँ पर जहां पर population कम हैं वहाँ पर हम tigers को लाना चाहते हैं ठीक है तो यह हम करना चाहते हैं इसलिए हमने क्या किया इंडिया का पहला interstate तो यहाँ पर देखें अगर आप देखें तो बांधपगड़ से यह रिशेय्度 होगेवा इस लिए और इस प्रजेक्क के साद कुछ इशू थे Cry इसलिए tusreequ उस Tiger Reserve के जो हमने देखा जहां पर उनका Translocation किया गया इस सत्कोषिय Tiger Reserve के इसके फ्रिंज में विलिजर्स रहते थे उनको बाड़ी दिक्का थी क्योंकि भाई जहीड से बाते वो Tiger होंगे और Tiger की वज़े से क्या होगा तो क्या हुआ अगर वो डर रहे थे तो हमने कुछ मेंजर्स नहीं लिया उनका confidence बिल्डप करने के लिए इसका यह प्रपस है आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा उनको confidence बूस्ट अप करना चाहिए वो डरे हुए थे तो नहीं ने प्रोटेस्ट किया तीसरी बात लो प्रे बेस फोस्ट टाइगर इस टू हूमन डॉमन डॉमिनेटेड एरिया कॉसिंग हूमन एनिमल कॉन्फिक्ट तो वहां पर क्या हुआ सतकोशिय टाइगर रिजर्व हम दब ले गए उसको तो वहां पर जो है प्रे मतलब क्या होता है कि जिस चीज़ को टाइगर कहता वह रहे बेसिक लिए उसका वहां पर प्रे का जो काउंट था वह कम था उसकी वज़ज़ से क्या हुआ होँ चो छोड़कर वह पर पर समाट एनिमल कॉन्फिक्ट होने वज़े से महवीर की जो है वो देथ हो गए ठीक है और अगर एक और देखे point criticism का ये भी point है कि Translocation was done in haste and field staff and tiger reserves management were not prepared तो इसके लिए वो prepare ही नहीं थे इसलिए हमारा जो इंडिया का first interstate translocation project था वो fail हो गया समझ गया इस चीज को पूरा कहानी समझ गया तो इंडिया का first interstate tiger interstate translocation project of tiger ये fail हो गया इसके कारण ये थे तो टाइगरेस जिंदा है टाइगरेस को हमने क्या किया हमने टाइगरेस को फिर से वापस ले जाकर हमने सुन्दरी को बांदवगड टाइगरिजम में छोड़ दिया जा से हम लेकर आये थे काना से जिसको लेके गए थे महवीर जी को वह महवीर जी की death हो गई किसकी वज़े से पोचिंग की वज़े से तो सतकोसिया टाइगरेस आपको समझ में आ रहा है इस टॉपिक का इस वीडियो का क्या relevance है मैं कहां से information लाकर आपको सब कुछ करने करवा के इस एक map में map का locate तरवाने का पहला मतलब यही था locate नहीं करवाता तो यह आप जान ही नहीं पाते कि कि किसकी बात हो रही है कहां पर हमने कास उठा कर कहां पर translocation किया है दूसरा चीज देखिए tentative list of UNESCO World Heritage Site यह tentative list होती क्या देखिए ऐसा tentative list क्या होती है this is the final list इसके बाद क्या होता है this list is required before the final nomination of any site तो किसी site को finally nominate करने के लिए उसको पहले tentative list में डाला जाता है ठीक है तो UNESCO का World Heritage Site का जो दर्जा दिया जाता है उसकी पहले tentative list बनती है उसके बाद उसका final nomination बनता है तो यहां पर six site जो थी जो की archaeological survey of India ने submit की थी उसको accept कर लिया है UNESCO में ठीक है UNESCO की tentative list में उसको include कर लिया गया है which is the requirement before the final nomination of any site और उन 6 में से जो एक था वो था सत्थपूरा टाइगर रिजव तो जो सत्थपूरा टाइगर रिजव समध्देश को जब हमने देखा था कि UP अंदर घुसरा उसकी बीस में आपने 90 डिग्री डाला था वहां पर आपने सत्थपूरा टाइगर रिजव देख में की काया है यह इसके पास चांसे से कि यह और एक साथ धार में ब्रेकुमिए को कूर यहां पर आजाब ही क्या हो की इसको हम बोलते है's folk art from the Kirla फोल्ए नाग है कि में स्कतनत और दूसरा आपको पूछ सकता है वह tiger dance के बारे में तो यहोँए से सिलेटed है तो पुलिकळी मैंने अपर आपको दे गया तो उड़को अन थाकिल जो इंस्टुमेंट है उनकी बीट्स पर यह लोग डांस करते हैं, बड़ा मस्त लगता होगा, मैंने कभी देखा नहीं है, पर देखने की इच्छा तो है, पुलिकली वाज इंट्रिडूस बाई अस्ट वाइल रूलर ओफ कोचीन, महराजा राम वर् बज़र से मनकीडिय ट्राइब के बारे में, तो रिसेंटली अन्यूली कॉंस्टिटूड़ पंडा कमिटी अंडर ट्राइबल अफिर्स मिनिस्ट्री इस तो लुक इन्टो इन्टो इशू ऑफ फॉरस राइट्स ऑफ मनकीडिय ट्राइब इन्द सिमली पाल टाइगर तो मनकीडिय ट्राइब में क्या हुआ भाई देखिए वहाँ पर इशू क्या था कि बेसिकली जो फॉरस राइट्स होते हैं उनको डिनाइग कर दिया गया उनको डिनाइग किस अंटर किया गया देवर बेसिकली डिनाइड हैबिटार्स राइट इंसाइड सिमली पाल यहां पर मनकीडिय ट्राइब भी इंपॉर्टेंट है किस टाइगर रिडेटेट है यह इतना जादा इसलिए पॉर्टेंट है क्योंकि यह कहां पर आते हैं मनकीडिय इस वन अफ़ था थर्टीन पर्टिकुलर्य वर्न लेबल ट्राइबल ग्रूप स्पीवी टीजी तो सिमली पाइब टैगर रिजर्व में एक सियाली जो है फाइबर जो होता है वो प्रिजेंट होता है वहाँ पर जिसकी वज़े से वो क्या बनाते है रोब बनाते है और उनका जो लाइबली होडे इस पर डिपेंड करता है ठीक है सो देवर बेसिकली डिनाइड है 2019 का सवाल है PVTG resides in 18 states and one union territory a stagnant or declined population is one of the criteria for determining PVTG status there are 92 PVTG officially notified in the country so far a ruler and konda ready tribes are included in the list of PVTG तो बताए कौन सा correct है या आपके लिए सवाल है comment box में इसका answer आप बताएंगे तभी मैं इन चीजों को आपके लिए लाया करूँगा इतना मेनत आपके लिए तभी करूँगा जब आप reply करेंगे आप अपना answer यहाँ पर बताएंगे धून के बताएंग Tiger Reserve जो है वह important है नेस्ट बात करें Tiger Trump की यह international relations है यह क्या है first ever tri service joint exercise between India and United States तो पहली दफा ऐसा हुआ है this is the first ever tri service joint exercise यानि यहाँ पर army, naval, navy and air force तीनों participate करेंगे tri service joint exercise है इंडिया और US के बीच में तो यह joint exercise भी पूछ लेता है किसके बीच में है यह भी पूछ लेता है और यह Tiger Trump है इसलिए मैंने Tiger से related था तो मैंने यहाँ पर इसको put up किया है Tiger Trump is first ever tri service joint exercise between India and US this is all about Tiger reserves तो आपको इतना ही पढ़ना है Tiger reserves में protected areas में आता क्या है उसके बाद आपको मैंने पूरे Tiger reserves को locate करवाए हैं उसके बाद मैंने आपको पूरा information बताया census का data का कहां पर बिल्कुल एक Tiger account नहीं है statement wise वो सवाल पूछ सकते हैं और उसके बाद मैंने आपको 106F काजी के ब बारे में बताया Royal Bengal Tiger के बारे में बताया Translocation के बारे में बताया Pullukili Kirla का Tiger Dance के बारे में मंकीडिय के बारे में बताया और Tiger Triumph के बारे में आपको बताया this is all about tiger reserves I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो like ज़रूर कीजेगा और comment करके उसका जवाब दीजेगा साथ में आप कुछ अगर प्यारा प्यारा लिखना चाहते हैं आपका कोई criticism है तो वो भी आप लिख सकते हैं थैंक यू नमस्ते एंड जय हैंत